कृपया ध्यान रखें कि इस चैनल में सभी की सभी जो जानकारी है वो शैक्षिक और सूचनात्मक उद्देश्यों के लिए है। इस YouTube Channel में प्राप्त किसी भी जानकारी को वित्तीय सलाह, कानूनी सलाह या तो व्यक्तिगत सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए।
जय हिंद दोस्तों, अब Crypto मार्केट के अंदर धीरे धीरे गुड न्यूज़ है वो आना शुरू हुई है। सबसे पहले गुड न्यूज़, जर्मन गवर्नमेंट जो बिटकॉइन को सेल कर रही थी, हमें जो डर था कि जर्मन गवर्नमेंट के पास ऑलमोस्ट पचास हज़ार बिटकॉइन थे, वो धीरे धीरे हर दिन सेल कर रही थी, तो उसका जितना भी सेलिंग प्रेशर था वो ख़त्म हो गया, क्योंकि उसके पास जितना भी होल्डिंग था वो सारे के सारे bitcoin German government sell out कर चुकी है। उसके पास जो पचास हज़ार बिटकॉइन थे सारे के सारे सेल हो गए। उसका वर्थ था two point nine billion dollar worth के बिटकॉइन। तो सबसे पहली गुड न्यूज़ कि जर्मन गवर्नमेंट अब बिटकॉइन को सेल नहीं कर सकती है, क्योंकि उसके पास जो पचास हज़ार बिटकॉइन थे ऑलरेडी सेल आउट कर चुकी हैं, उसे सेंट्रलाइज एक्सचेंजों के अंदर भेज चुकी है। Second news update stable coin के लिए, फरवरी 2023 के अंदर पैक्सोस के लिए यहाँ पर एसईसी ने एक नोटिस इश्यू किया था। पैक्सोस वो कंपनी है जो स्टेबल कॉइन बनाती है, स्टेबल कॉइन इश्यू करती है। पैक्सोस कंपनी का नेम है, जैसे लाइक हम यूएसडीटी कहें, बीयूएसडी कहें, ये सभी जो स्टेबल कॉइन है वो पैक्सोस ने इश्यू किए हैं, ठीक है। तो 2023 के अंदर उसने क्लेम किया था कि ये जो बीयूएसडी नेम का स्टेबल कॉइन है, जो कि बीयूएसडी तो अभी शायद नए लोगों ने नेम भी नहीं सुना होगा, 2023 से पहले बीयूएसडी भी एक स्टेबल कॉइन था, उसके बाद धीरे धीरे उसको क्या हुआ, निकाल दिया और फिर मार्केट से गायब भी कर दिया गया उसको, और उसको कन्वर्ट कर दिया गया था यूएसडीटी के अंदर कि जितने भी बीयूएसडी जहीं भी ट्रेड हो रहे थे एक्सचेंज वालों ने कन्वर्ट करवा दिए, और बीयूएसडी जो कॉइन था वो बाइनेंस वालों ने बनाया था, बाइनेंस वालों का था। अनरजिस्टर्ड सिक्योरिटीज तब डिक्लेयर किया था कि एसएससी ने कहा था कि ये बीयूएसडी स्टेबल कॉइन है, पैक्सोस ने जिसको इश्यू किया है उसने वायलेंट किया है फेडरल सिक्योरिटीज लॉ को, लॉ का उल्लंघन किया है, और ये अनरजिस्टर्ड सिक्योरिटीज हैं वो ये जो नोटिस है जारी हुआ था फरवरी 2023 के अंदर। बट अभी क्या न्यूज़ आता है, एसईसी ने officially stable coin issuer Paxos के ऊपर इन्वेस्टिगेशन है उसे खत्म कर दिया। पैक्सोस के ऊपर ये नोटिस जारी हुआ था फरवरी 2023 के अंदर, और अभी एसईसी ने क्या किया, ये जो नोटिस वगैरह था, इन्वेस्टिगेशन वगैरह था, उसको बंद कर दिया, मतलब एंड कर दिया। साथ ही साथ उसने डिक्लेयर ये भी किया कि ये बीयूएसडी जो स्टेबल कॉइन है वो सिक्योरिटी नहीं है, अभी कहीं कहीं ट्रेड हो रहा होगा, और काफ़ी सारे एक्सचेंजों ने क्या किया उसको यूएसडीटी के अंदर कन्वर्ट करवा दिया और उसे डीलिस्ट कर दिया। तो फिलहाल काफ़ी बड़ी न्यूज़ है, दूसरी न्यूज़ बन जाती है। पैक्सोस के लिए अगर न्यूज़ अच्छी आती है तो स्टेबल कॉइन के लिए भी अच्छी चीज़ रहेगी। पहले तो हमें डर था कि एसएससी कोई नेगेटिव न्यूज़ हमारे सामने ना रख दे कि ये स्टेबल कॉइन में प्रॉब्लम है, ये स्टेबल कॉइन में प्रॉब्लम है। जिन टाइम के अंदर ये नोटिस जारी हुआ था उन टाइम के अंदर बीयूएसडी थोड़े टाइम के लिए अनस्टेबल भी हुआ था, हिल गया था, पूरा सिस्टम उसका हिल गया था, बट बाद में जाके ठीक हुआ। और फिर बाइनेंस ने ही सोच लिया कि एसएससी का निशाना बीयूएसडी के ऊपर है तो हम एक काम करते हैं, इसको बंद कर देते हैं।
फिर बीयूएसडी ने उसको धीरे धीरे बंद किया और जिसके पास होल्डिंग था उसको कन्वर्ट करवा दिया यूएसडीटी के अंदर, मतलब इन्वेस्टर के साथ कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ है। और अभी तो यहाँ पर न्यूज़ भी आ गया कि एक तो पैक्सोस के ऊपर इन्वेस्टिगेशन बंद हो गया, दूसरी चीज़ B U S D is not security, security नहीं है, मतलब अच्छी चीज़ हुई। तब सिक्योरिटीज़ डिक्लेयर किया था अनरजिस्टर्ड सिक्योरिटीज़, और अभी कह रहे कि सिक्योरिटीज़ नहीं है। तो इन्हीं लोगों का खेल रहता है, जिन टाइम के अंदर कुछ नेगेटिव करना होता है तब नेगेटिव न्यूज़ आती है। अभी देखेगा दो दो पॉजिटिव न्यूज़ हमारे सामने आ गई।
दोस्तों, हम बिटकॉइन के बारे में बात
करेंगे तो बिटकॉइन का प्राइस फिलहाल चल रहा है 58,500 डॉलर के ऊपर ट्रेड कर रहा है। बिटकॉइन का प्राइस यहाँ पर देखिएगा, जहाँ हम सपोर्ट एक्सपेक्ट कर रहे थे उसी के ऊपर यहाँ पे सपोर्ट बनाया है। देखिए उसी के ऊपर मतलब 56,000 डॉलर से 57,000 डॉलर से ऊपर ऊपर ही बिटकॉइन ट्रेड कर रहा है। और अभी तो देखिए ऑलमोस्ट 58,500 डॉलर के ऊपर ट्रेड कर रहा है। इससे पहले भी हम डेली टाइम फ्रेम के अंदर देखेंगे 56,000 डॉलर के आसपास से ही बिटकॉइन को बाउंस बैक मिला था और 72,000 डॉलर तक ट्रेड किया था। तो यहाँ पर भी मैं सीधा सीधा one side analysis bounce back expect कर रहा हूँ। मार्केट यहाँ पर देखिए दो दिन से सस्टेन भी कर पा रही है। यहाँ पर देखिए क्या हुआ, दो रेड कैंडल लगे बट इसी के अंदर है, ज़्यादा नीचे नहीं गए हैं। मार्केट को जब बढ़ना होता है तब ऐसे ट्रेप वगैरह आते रहते हैं। तो मेरे हिसाब से मार्केट को अगर गिरना होता तो नीचे बड़ा कैंडल लगता, बट ऐसा नहीं हुआ है। मार्केट में छोटे छोटे दो रेड कैंडल बने, ऊपर बड़े बड़े वीक रहे और फिर मार्केट में क्या हुआ, इसके ऊपर वापस घूमने की कोशिश हो रही है। As a short term market देखेंगे तो 60 का एरिया अब आर पार करेगा। 60,000 डॉलर के आसपास मुझे लगता है कि मार्केट जाने के चांसेस बन जाएंगे। और सीधा सीधा अच्छे वॉल्यूम के साथ अगर अच्छा वॉल्यूम रहा, जैसे हम प्रीवियस वीडियो के अंदर बात किए कि अब हम टारगेट कौन से देखेंगे, तो सिंपल टारगेट देखेंगे 63,900, मतलब 64,000 डॉलर के आसपास। छोटे मोटे रेजिस्टेंस ऐसे ही ब्रेक हो जाएंगे, बड़ा रेजिस्टेंस आएगा 64,500 डॉलर। 64,500 डॉलर के आसपास का जो एरिया है वो बड़ा रेजिस्टेंस है, अगला रेजिस्टेंस, ठीक है, सीधा और सिंपल एनालिसिस। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो एंड अपडेट पसंद आया होगा। ये वन साइड एनालिसिस था ताकि आपको क्लैरिटी मिले कि हम क्या देख रहे हैं। बाकी देखिए इसके अंदर हम फेल भी हो सकते हैं, तो आपको जांच करना बेहद ज़रूरी है। हम कभी दोनों साइड नहीं दिखाते हैं, कोशिश कंप्लीटली करते हैं कि हम वन साइड आपको डिक्लेयर करें कि किस तरफ मुझे लग रहा है। बाकी आप अपने हिसाब से जो ट्रेड ले रहे हैं उसी के हिसाब ले सकते हैं। और अभी प्रॉब्लम कब होगा, प्रॉब्लम तब होगा, क्योंकि मैं प्रॉब्लम के बारे में बता देता हूँ। प्रॉब्लम तब होगा अगर BTC 56 से नीचे नीचे ट्रेड करना शुरू हो जाता है। उससे पहले कोई प्रॉब्लम नहीं है, 56 से नीचे जाता है तो फिर फ्यूचर्स ट्रेड वालों को थोड़ा प्रॉब्लम और इफेक्टेड हो सकते हैं। बाकी बुल रैली देखना बाकी है, स्पॉट वालों को कोई प्रॉब्लम मेरे हिसाब से नहीं है।